किशोर तिवारी और विद्या जी दोनों कह रहे हैं ये थोड़े दिन की चांदनी है, चार दिन की, उसके बाद असली बगावत शुरू होगी आपके गठबंधन में।
जी।
प्रेम शुक्ला।
नहीं, जिनका जीवन अमावस हो गया हो वो चांदनी पर क्या टिप्पणी करेंगे मानक जी। <laughs> किशोर तिवारी जी लतीफे अच्छे सुनाते हैं, तो किशोर तिवारी जी के लतीफे सुनकर हम लोग भी आनंद ले रहे हैं। और विद्या जी कह रही हैं कि विश्वासघात हो गया। इस इस पूरे प्रदेश, पूरे महाराष्ट्र प्रदेश में उद्धव ठाकरे के पिता श्री स्वर्गीय बाला साहब ठाकरे, वो उन्होंने 9 जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे को श्रीमान शरद पवार को सूर्याजी पिसाल कहा था। सूर्याजी पिसाल महाराष्ट्र के प्रज्वलंत इतिहास के सबसे बड़े विश्वासघाती रहे। सूर्याजी पिसाल ने छत्रपति शिवाजी से विश्वासघात किया था। तो जिसको बाला साहब ठाकरे ने शिवाजी के काल के बाद सबसे बड़ा विश्वासघाती कहा हो, और जिनके विश्वासघात से वसंत दादा पाटिल की सरकार गई हो, जिनके विश्वासघात से जो है श्रीमती सोनिया गांधी की पार्टी टूटी हो, जिनको उन्होंने विश्वासघात करके बाला साहब ठाकरे का कुटुंब तोड़ा हो, जिनके विश्वासघात की अनंत कथाएं हैं, उन्होंने आखिरी विश्वासघात जो है वो अपने भतीजे के साथ कर दिया। भाई पार्टी तो शरद पवार तोड़ रहे हैं ना। पार्टी में, इस देश में लोकतंत्र में बहुमत का महत्व है कि नहीं है?
मानक इसका जवाब मैं दूं,
बहुमत किसके साथ है विधायक दल में? तो बहुमत Ajit Pawar के साथ है। तो Ajit Pawar के साथ विश्वासघात करने का एक और जो प्रकरण है वो श्रीमान शरद पवार ने कर दिया। दूसरी बात पतन की कर रहे थे श्रीमान किशोर तिवारी जी, तो मैं तो धोबी का कुत्ता जैसे शब्दों का प्रयोग नहीं करूंगा। मैं आदरणीय उद्धव ठाकरे जी के मातहत काम कर चुका और उनका आदर करता हूं, इसलिए ऐसे शब्दों का प्रयोग नहीं करूंगा। लेकिन जिस तरह का पतन शिवसेना का हुआ है कि युवा सेना जो उनकी श्रीमान आदित्य ठाकरे की थी, उनके सारे साथी भी उनको छोड़ के भाग खड़े हुए हैं। उनके तेरह सांसद उनका साथ छोड़ के गए और दो तीन सांसद इस तरफ आने को तैयार हैं। शेष सोलह विधायकों से, से, से भी चुनाव पूरा होते होते आठ दस विधायक eknath shinde के साथ आ जाएंगे। जिन eknath shinde को मुख्यमंत्री का पद है महाराष्ट्र जैसे प्रदेश का, उनको अगर कोई धोबी का प्राणी कहता हो तो निश्चित तौर पर उसके बुद्धि चातुर्य और राजनीतिक कौशल पर प्रश्न चिन्ह खड़ा ही होगा।
जरा मैं जवाब दूंगा इस पे, इस पर मैं जवाब दूंगा, मैं जवाब दूंगा इस
हाँ दीजिएगा, बहुत बहुत अच्छा लगेगा, लेकिन किसी को कुत्ता बिल्ली गधा इस तरह के शब्दों का प्रयोग ना करे तो अच्छा
हाँ तिवारी जी एक सेकंड, तिवारी एक सेकंड। हाँ
एक मिनट में मैं
रहेगा।
पर पर प्रेम
जवाब दूंगा ना।
किशोर जी आप बड़े अच्छे व्यक्ति हैं, मैं आपको जानता हूं, तो कृपा जी
शुक्ला, पर एक एक सेकंड तिवारी जी अभी आ रहा हूं, एक सेकंड प्रेम शुक्ला, लेकिन ये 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 संतुलन कैसे बनाएंगे प्रेम शुक्ला?
जी
आपको भी पता है चालीस विधायक उनके हैं, <laughs> बत्तीस उनके हैं, आपकी अपनी पार्टी के इतने सारे हैं, और ये पार्टी ऐसी है जो पहले पूरे महाराष्ट्र में अकेले चुनाव भी लड़ चुकी है आपकी पार्टी।
सर जी जी जी
और देवेंद्र फडणवीस अपने ही कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कल कह रहे थे, कह रहे थे अपनी पार्टी के कार्यकर्ताओं से कोई अन्याय नहीं होगा, एक सौ बावन सीटों पर कम से कम हम अपना चुनाव लड़ेंगे ही लड़ेंगे।
जी
ये संतुलन चुनाव तक बना के रख पाएंगे?
देखिए, चुनाव नहीं, बहुत लंबे समय तक संतुलन बनेगा और भारतीय जनता पार्टी गठबंधन के संतुलन की शिल्पकार रही है। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया और पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी ने पहली बार संवित सरकार बनाई थी और उसके बाद उनकी प्रेरणा से बनी थी। और उसके बाद अटल बिहारी वाजपेयी जी ने पहली बार जब इस देश में कहा जाता था कि गठबंधन की सरकार अपना कार्यकाल नहीं पूरा करती है तो गठबंधन की सरकार ने कार्यकाल पूरा किया आदरणीय अटल बिहारी वाजपेयी जी के नेतृत्व में। और भारतीय जनता पार्टी कभी अपने गठबंधन के साथी के साथ घात नहीं करती है। ये घात श्रीमान उद्धव ठाकरे ने किया, उनकी दशा आप देख रहे हैं।
ओ हो हो। वाह वाह वाह।
मैं जरा जवाब दे देता
उद्धव ठाकरे जी ने जो है बारंबार जब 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 मंच पर खड़े होकर आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, आदरणीय गृहमंत्री अमित शाह जी, उद्धव ठाकरे की उपस्थिति में चुनावी मंचों से पाँच वर्ष के लिए देवेंद्र फडणवीस जी को मुख्यमंत्री कहने की बात कर रहे थे, तब क्या उनका जो श्रवण शक्ति थी श्रीमान उद्धव ठाकरे की समाप्त थी क्या?
अच्छा ओके, प्रेम शुक्ला एक सवाल और, प्रेम शुक्ला एक सवाल और, आपको भी पता है जब इतने हफ्ते लग गए, इतने हफ्ते लग गए मंत्रालयों का बंटवारा करने में, इसका मतलब कहीं ना कहीं कुछ तो पेंच था ना, कुछ खींचतान चल रही थी।
उसके पहले एक बार नहीं कहा कि साहब मैं ढाई साल मुख्यमंत्री बनने वाला हूँ, आप कैसे को पाँच साल का मुख्यमंत्री कह रहे हो? जी जी।
जाहिर है शिंदे गुट नाराज होगा कि आप हमसे विधायक मंत्री पद लेके उनको दे रहे हैं, इसीलिए तो शिवसेना और उद्धव गुट और एनसीपी Sharad Pawar गुट को मौका मिल रहा है ये कहने का कि ये चार दिन की शांति है, ये बगावत फिर से आएगी।
हूँ। मानक एक जवाब देना
देखिए, पेच, ये पे, ये पेच नहीं है, कौशल की योग्यता की योग्य जो है मूल्यांकन करके विभागों का वितरण है और संविधान के अनुकूल मुख्यमंत्री का अधिकार क्षेत्र है, तो मुख्यमंत्री निश्चित तौर पर अपने घटक दलों के साथ जो है वो समन्वय साधेंगे, बात करेंगे। अब उसको जो है छिद्रान्वेषी जो पत्रकारिता है वो उस पर अपना बात रख सकती है, उनका स्वतंत्र अभिव्यक्ति की आजादी है।
ओके तिवारी जी जल्दी से बोलिए, क्या कह रहे थे तिवारी जी जल्दी से।
ये कोई आपातकाल थोड़े है, कांग्रेसियों का शासनकाल थोड़े है कि पत्रकारों को बोलने लिखने नहीं देंगे।
हाँ हाँ हाँ। एक मिनट एक मिनट। ए, मैं प्रेम शुक्ला जी मैं आपका बहुत आदर करता हूँ। मैंने बोला घो, घो, धोबी का कुत्का कुत्का यानी धोबी की जो बेलन रहती ना कपड़े धोने की वो वो बेलन वो घर की भी नहीं रहती घाट की भी नहीं रहती।
जी। भाई साहब भाई साहब, क्या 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 कहावत है वो मानक जी भी जानते हैं।
तो तो मैं मैं अरे मैं बोल रहा हूँ ना।
इस इस पैनल में हर कोई जानता है वो कहावत क्या है।
अरे भाई मैं मैं देखो आपकी भावनाओं को ठेस पहुँची होगी।
क्या रे तिवारी जी, अच्छा लतीफा है।
देखो अरे मैं बोल रहा हूँ ना यार मैं मैं प्रेम शुक्ला बता रहा हूँ कि eknath shinde ये मेरे बहुत करीबी दोस्त रहे और मैं उनका बहुत आदर करता हूँ उनके संगठन कौशल का भी आदर करता हूँ लेकिन मैं लेकिन मैं उनके बारे में अभद्र टिप्पणी नहीं करूँगा।
हाँ हाँ मैं मानता हूं। जी जी, थोड़ा उद्धव जी का भी आदर करें आप तिवारी जी।
दूसरा आपने कहा अरे मैं प्रेम सिंह चले जी मैं आपको बताता हूँ कि कल आपके प्रदेशाध्यक्ष ने कहा कि 150 प्लस सीटें हम लड़ेंगे। Ajit Pawar ने कहा 90 सीटें हम लड़ेंगे और 100 सीट पर दावा कर रहे eknath shinde. आपको तो महाराष्ट्र की सीटों की संख्या यह 450 करनी चाहिए या आपको अगला चुनाव कहीं 60 सीटों पे लड़ना पड़े। अरे आप क्या करेंगे? आप तो आपके अवपतन का रिकॉर्ड हो गया, आपकी पार्टी पाताल में जाके पहुंच गई, पाताल में। और क्या क्या यह अटल जी ने सोचा था कि दीनदयाल जी ने सोचा था कि मैंने
अच्छा एक मिनट, एक सेकंड तिवारी जी, आपके इसी सवाल का जवाब दे रहे हैं प्रेम शुक्ला। बोलिए प्रेम शुक्ला, साढ़े चार सौ सीटें करनी पड़ेंगी तब जाके बंटवारा होगा।
जी देखिए, 288 में ही बंटवारा होगा, अच्छे से बंटवारा होगा। किशोर जी देखिए, दर्प था शिवसेना का 2014 में, जब भारतीय जनता पार्टी एक सौ बावन सीटें दे रही थी शिवसेना को और 126 स्वयं मांग रही थी, और शिवसेना ने इसलिए गठबंधन तोड़ दिया कि हम 117 से ऊपर नहीं देंगे, और भारतीय जनता पार्टी अकेले 123 जीत कर आई, और श्रीमान उद्धव ठाकरे का कैलकुलेशन इतना गड़बड़ था, तिरसठ सीटों पर सिमट गए। तो भारतीय जनता पार्टी को सीटों की संख्या भी पता है, गठबंधन के साथियों की आकांक्षा भी पता है, उनकी क्षमता भी पता है, और अपने कार्यकर्ताओं के साथ कैसे न्याय किया जाए इसकी भी पूरी जानकारी है।
ओके, सबको स्क्रीन पर लाइए। तिवारी जी छोटा सा कमेंट आपसे भी। तिवारी जी आपने तो पूछ लिया ये बंटवारा कैसे करेंगे, आप बताइए महाविकास अघाड़ी में आप कैसे बंटवारा करेंगे 288 में?
नहीं नहीं
यहां भी तो तीन पार्टियां हैं,
नहीं नहीं हम तो समान समान सीटें पर समान पर होगा, लेकिन बीजेपी को पिछली वक्त एक सौ अड़सठ सीटों पे लड़े थे वो, और बीजेपी के प्रति
आप कितनी सीटों पर लड़ेंगे तो बता दीजिए, उद्धव गुट कितनी सीटों पर लड़ेगा?
मैं हाँ नहीं नहीं हम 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 बोले तो अब हम महाविकास आघाड़ी बोल के ही लड़ेंगे ना, तो हमको सीटें नहीं है, हमारा लक्ष्य तो प्रजातंत्र को बचाना है। मानक जी इतने।
ओके विद्या जी एक कमेंट करिएगा। विद्या जी आपका सीटों का बंटवारा कैसे होगा महाविकास अघाड़ी का, कितनी सीटों पर लड़ेंगे आप?
देखिए, महाविकास आघाड़ी का मकसद ये है कि नए लोगों को ये देना, नए नए जो युवक है इनको संधि देना, ये महाराष्ट्र में और पवार साहब जो अभी दौरा शुरू करेंगे उसको इन, उनका जो रिस्पांस उनको मिल रहा है, खास करके नौजवानों को, उनमें से जो नौजवान चुनाव के लिए लड़ना चाहते हैं ऐसे लोगों को पवार साहब फिर से एक बार मैदान में उतारेंगे और वो यशस्वी होंगे एकदम। और मुझे जो अभी भाजपा के प्रवक्ता सूर्याजी पिसाल की बात कर रहे थे, उनको बोलना कि आपको अगर हिस्ट्री मालूम होगी तो अनाजी पंत के बारे में जरूर पढ़िए। अनाजी पंत जो थे उनका रोल अभी फडणवीस जी यहाँ पर अदा कर रहे हैं, तो उसके बारे में भी पढ़िए। अगर नहीं मालूम होगा तो मैं उनको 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 बहुत अच्छी तरह से समझाना चाहती हूँ, लेकिन
ओके प्रेम शुक्ला जल्दी से छोटा सा रिस्पांस, क्विक रिस्पांस प्रेम शुक्ला जल्दी।
देखिए सूर्याजी पिसाड़ मेरी टिप्पणी नहीं है, सूर्याजी पिसाड़ ये टिप्पणी आदरणीय विद्या जी, सूर्याजी पिसाड़ ये टिप्पणी बाला साहब ठाकरे की थी और श्रीमान संजय राउत की कलम से लिखी गई थी।
आपके पास उतना समय नहीं होगा। आदरणीय शुक्ला जी, आदरणीय शुक्ला जी, आप अनाजी पंत, अनाजी पंत,
और संजय राउत आजकल आप ही क्या पूछ लीजिएगा, और आपको चाहिए तो 9 जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे का अंक ना सामना का देख लीजिए, मैं पढ़ लूंगा, लेकिन मैं सूर्याजी
अनाजी पंत के बारे में जरा
ओके अब एक सेकंड, एक
पिसाड़ जो है बाला साहब
हिस्ट्री पढ़िए आप,
सेकंड, एक सेकंड, थोड़ी मुझे
ने कहा था, मैंने
और
बिहार की भी
मेरा
फडणवीस जी वही रोल
चर्चा करनी है, बिहार में
मेरी टिप्पणी नहीं
अदा
भी माहौल
है।
कर रहे।
गर्म है।